हेलो एवरिबड़ी, हाउ आर यू, वेलकम टू नागेश करजगी और्टिड स्कूल, शिक्षण अपल्यादारी मैं आपकी हिंदी टीचर, नावी शेक, कक्षातिन में आप सभी का स्वागत है लास पिरेड में हमने पाठ क्रमांकतिन, परोपकारी कचुवा, यह पाठ पढ़ा था इस पाठ का हमने स्वाध्या चुडाया था तो बच्चो, आज उसके आगे का स्वाध्य हम लोग आज छुडाने वाले हैं ओपन यूर टेस्ट बूक, पेज नमबर 23 ओपन क्या सभी ने? पेज नमबर 25 कोश्चन नमबर 7 पाठ से सउध्या का शब्द छाट कर वाक्य पूरे कीजिए सउध्या याने किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान, आत्वा, प्राणी के नाम को हम लोग क्या कहेंगे? सग्या कहेंगे तो कोश्चन क्या है? पाठ से सग्या शब्द छाट कर वाक्य पूरा कीजिए तो उन्होंने उदारण के तोर पे हमें एक बताया है तालाब के किनारे क्या लिखा है यहाँ पे? तालाब के किनारे पर डैश डैश का एक पेड़ था कौन सा पेड़ था यहाँ पे? यहाँ पर क्या आएगा? जामून तो इस तरह से नेक्स कोश्चन सौल करना है तालाब में एक डैश डैश रहता था कौन रहता था तालाब में? बताओ, कौन रहता था तालाब में? तालाब में रहता था कचुवा, तालाब में एक कचुवा रहता था तो एंसर इस तरह से लिखना है इधर देखो बच्चो कचु आ इस तरह से वहाँ पर लिख दो तालाब में एक कचुवा रहता था Next गोसले में से एक डैश डैश निकल कर सीधा डैश डैश में जा गिरा तो बताओ बच्चो इसका एंसर क्या है पता है किसी को हाँ बताओ बराबर है गोसले में से एक अंडा निकल कर सीधा यहाँ पर क्या आएगा तालाब में जा गिरा तो यहाँ पर का जो एंसर है मैं लिख के बता रही हूँ सबी नोट डाउन करो अपने टेस्बूक में लिखो पेंसिल से लिखना है पेंड नहीं यूज करना है लिखो गोसले में से एक अंडा इस तरह से लिखना है वो एंसर अंडा लिखा सबी ने नेक्स क्या है निकल कर सिधा कांजा गिरा वो तालाब में तो इस तरह से लिखना है त को काना देना है ल को काना देना है और ब तालाब में ठीक है नेक्स कौन सा कोश्चन है शुक्र है शुक्र है तुमारा डैश डैश पानी में ही गिरा यहाँ पर क्या आएगा? कोई बता सकता है क्या? इसका एंसर क्या है? हाँ, बताओ जल्दी से, ओके, अंडा, बराबरे, तो यहाँ पर क्या लिखना है? नेक्स्ट एंसर है अंडा, तो लिखो, शुक्र है तुमारा अंडा पानी में ही गिरा, नेक्स्ट ड है, डाइस डाइस ततका लुड़कर जामून के पेड़ पर जा बैठा, यहाँ पर क्या आएगा? बताओ, हाँ, ठीक है, बराबरे, कव्वा, तो यहाँ पर क्या एंसर आएगा? कव्वा, इस तरह से लिखना है, कव को एक काना देना है, उपर दो मातरा देना है, और यह है आ, कव्वा, इस तरह से यह एंसर लिखना है, समझ में आ गए आपके सभी के, इस तरह से एंसर लिखो, नेक्स्ट पेज नमबर 26 ओपन करो पेज नमबर 26 वहाँ पर क्या आए नीचे दिये गए शब्दों के विलोम शब्द लिखिए विलोम याने आपोजिट वर्ड आपको लिखना है यहाँ पर यहाँ पर यह एक एक्जाम्पल दिया है का पास पास के आपोजिट के आएगा दूर उसी तरह ज्यादा ज्यादा के आपोजिट के आएगा कोई बता सकता है हाँ बताओ जल्दी से ओके ज्यादा का आपोजिट है कम तो यहाँ पर एंसर इस तरह से लिखना है Question number 8 उसमें का ख उसका answer क्या है? ज्यादा कम Next क्या है? पसन आगे क्या है? पसन पसन के opposite क्या आएगा? बताओ पसन के opposite है ना पसन Very good ना पसन लिखा सभी ने? अच्छी तरह से लिखो spelling mistake करना नहीं है Next क्या है? दुख्खी दुख्खी के opposite क्या आएगा? दुख्खी के opposite है? सुख्खी सरको उकार देना है खरको वेलांटी दो सुख्खी उसके बाद क्या है? ड नीराशा नीराशा के opposite क्या आएगा? नीराशा के opposite लिखो लिखा सभी ने उसके आगे है सुरक्षीद सुरक्षीद के opposite क्या आएगा? असुरक्षीद लिखो असुरक्षीद सरको उकार देना है सरको वेलांटी देना है असुरक्षीद उसके बाद है दिन दिन के opposite क्या आएगा? बताओ दिन के opposite रात वेरी गुड रखो काना देना है नेक्स्ट है बाहर बाहर के opposite क्या आएगा? बाहर के opposite क्या आएगा? बताओ कौन बता सकता है? वेरी गुड बाहर के opposite है भीतर तो बच्चो आपके समझ में आ गया? कैसे fill up करना है? एंसर बराबर से लिखो पास के opposite दूर वैसे ज़्यादा कम पसन ना पसन दुखी दुखी सुखी निराशा आशा सुरक्षित असुरक्षित दिन रात बाहर भीतर इस तरह से एंसर लिखना है नेक्स्ट उसके आगया है रशनात्मक कारिय यह आपके लिए होभमोर के नीचे दिये गए जीव जन्तों के घर शब्द पहली में से ढून कर लिखिए जैसे शेर की गूफा होती है वैसी मधुमक्की बैस पपिहा मचली साप चूहा मकडी यह काँ पर रहते हैं इसमें दिया हुआ है तो यह पहली आपको सुलजा ना है इसके एंसर यहां पर आपको लिखना है उसके आगे है विभिन प्रकार के पक्षियों के गोसलों के चित्र इखटे करके एक चाड़ पेपर पर चिपका यह अगर आपको पॉसीबल है तो गूगल से सर्च करो नहीं तो जहां पर भी आपको यह चित्र मिलेगे वो इखटा करके आपके पास अगर रब्बुख हो तो उसमें यह चिपका दो बुरे काम का बुरा नतिजा इस वाक्य पर 5 से 7 वाक्यों में अनुश्यत लिखना है आपके रब्बुख में यह बुरे काम का बुरा नतिजा जो होता है उसके बारे में पास्ता त्वाक्यों लिख दो और यह जो पार्ट आपने पढ़ा है उसका पठन दो बार करना है ओके तो हम लोग आगे बढ़ने से पहले नेक्स लेसन अब रीड करेंगे तो बच्चों हम लोग आज पढ़ेंगे पाट क्रमांकचार नन्ना पवदा इसके लेखके राजियू कुरुष्ण सक्सेना तो बच्चों आपको बोर्ट पे क्या दिखाई दे रहा है दिख रहा है यह पिच्चर यहाँ पर यह पवदे का विकास है और यहाँ पर क्या दिख रहा है मानो का विकास तो पवदे का विकास और मानो का विकास इसमें आपको क्या दिखाई दे रहा है समान था दिखाई दे रही है न जैसे कि यहाँ पर दिख रहा है आपको यह बीज है फिर इसमें से second आगे क्या दिख रहा है थोड़ा सा इसमें से कुछ ऐसा पौधा निकल आया है और इस तरह से ये बढ़ते बढ़ते ऐसा ये पौधा इतना बढ़ गया है तो उसी प्रकार यहाँ पर भी आपको दिख रहा है यह छोटा सा बच्चा है जैसे कि यह अंकूर के जैसा लग अंकूर और इसमें थोड़ी समान था है कि ने जैसे कि यह बच्चा छोटा फिर उसके बाद यह बड़ा हो रहा है यह बालक है फिर यह उससे थोड़ा बड़ा हो गया यहाँ पर यह किशोर आवस्ता है और यहाँ पर यह कुमार आवस्ता आ गई फिर इसके बार यह प्रोड बन गया और इस तरह से वो बुड़ा हो गया यानि यह पेड कैसा बड़ा होता है उसी तरह से हमारा मानों का भी विकास होता है तो आज हम लोग पढ़ेंगे पाठ नन्ना पौधा तो यहाँ पर हमें क्या दिखाई दे रहा है यह पौधेक का विकास और उसी तरह से मानों का विकास इसके उपर कुछ कोश्चन है वो मैं आपको पूझ होंगी उसके आंसर आपको देना है बीज कैसे बोए जाते हैं? बताओ किसी को पता है बीज कैसे बोए जाते हैं? बीज कैसे होते हैं? कठीन होते हैं न? उसके आगे फिर उसको आपको बोणा है तभी इस तरह से यह अंकुराएगा और इस तरह से यह बढ़ा हो जाएगा तो ये जो बीज है इसके बोने के लिए कुछ प्रक्रिया होती है तो किस तरह से बोय जाते है जब हम लोग घर में लगाते हैं इस तरह के बीज तो कहाँ पर लगाते हैं एक घमेले में लगाते हैं और इसके लिए हमें क्या ज़रूरी है फिर बीच कैसे बोय जाते हैं पहले तो धमेला चाहिए और क्या चाहिए ये बीच बड़ा होने के लिए उसको मिट्टी चाहिए और क्या चाहिए हमें पानी चाहिए उसके लिए अच्छी खाद चाहिए उसे सूरे प्रकाश चाहिए ह हवा चाहिए और ये सब मिलकर फिर इस तरह से इसकी बढ़ हो सकते इस तरह से ये इसका विकास होगा उसी तरह ये छोटा जो बच्चा है ये बड़ा होने के लिए इसका शाररिक और मांसिक विकास होना जरूरी है ये किस तरह से होता है शाररिक विकास होने के लिए हमें किस बात की जरूरी है, जैसे कि पोदे को किस बात की जरूरी है, हवा चाहिए, पानी चाहिए, जमीन में नमी चाहिए, सूर्य प्रकास चाहिए, उसी प्रकार मानो विकास के लिए भी क्या चाहिए, तो मानसिक और शारिरिक विकास होने के लिए हमें अच्छा खाना खाना चाहि जापर भी है तो वहाँ पर हमें अच्छी तरह से सब कुछ बातों से हमें सपोर्ट चाहिए तो हमारा मानसीक विकास भी अच्छी तरह से हो सकता है तो इस तरह से हम लोग बड़े होंगे बड़े की विकास काम पर होगा स्कूल में होगा शारे की विकास काम पर होगा घर पर होगा और मानसीक विकास के लिए हमें खुद ही प्रयत्न करना पड़ता है जैसे कि अच्छा अच्रण चाहिए तो इस तरह से हम लोग अच्छे व्यक्ति बन सकते हैं पोदा लगाने के लिए हमें किन-किन चीजों की जरूरत होती है किन-किन चीजों की जरूरत होती है हमें मिट्टी चाहिए, पानी चाहिए, घमेला चाहिए और क्या चाहिए, उसके लिए खाट चाहिए और जहांपर सूर्य प्रकाश आता है ऐसी जगा हमें देखना है ये तो हो गया अगर हम लोग घर पे लगाते हैं पोदा तो इस बात का हम खयाल रखेंगे अगर किसान खेती करता है तो वो किन चीज़ों से करेगा उसके लिए उसे हल चाहिए वो हल चलाने के लिए बैल चाहिए अच्छी मिठी चाहिए और क्या चाहिए पानी चाहिए तो इस तरह से और खाट भी चाहिए ये सब चीज़ मिलकर वो अच्छी तरह से खेती कर सकता है Next Question है पवदे के विकास और मानों के विकास की समानता बताहिए जैसे कि पवदे के विकास के लिए ये जो पौदा है हमें इस पार्ट में पढ़ना है कि देखो अगर ये कोशिश करता है तो ये इस तरह से ये पेड़ उख सकता है अगर ये अलसी बना नहीं मुझे उगना ही नहीं है तो ये जो कठीन ऐसा जो कवचे ये खोल कर अगर वो बाहर ही नहीं आ गया वो अंदर ही स कहिना है कि ये जो बीज है तो ये कठीन होता है और उसमें नन्ना पौदा छुपा होता है उसी तरह अपने मानों में भी अच्छा या चुपी होती है हम उसका विकास कैसे करेंगे तो अच्छा आचरण हम करेंगे तो उसका विकास होगा और हम अच्छे इंसान बन सकेंग इसके लिए हमें क्या करना जरूरी है आलेस से छोड़ना जरूरी है और खूब मेहनत करना है तो हम लोग हमारा विकास कर पाएंगे तो इस तरह से पौदे के विकास में और मानों के विकास में समान था कवी ने यहां पर बताई है अब देखो बच्चो यहां पर कुछ गूड़ हैबिट्स बताई हुए है तो यह गूड़ हैबिट्स क्या है कि सुभा में इसमें क्या दिखाई दे रहा है सुबा में जल्दी से उठना है Wake up early in the morning सुबा में जल्दी उठो Brush your teeth daily याने daily हमें क्या करना है Brush करना है जिससे के हमारी सेहत अच्छी बनी रहे Next क्या है Share things with your subbing याने अपने बहेन भाईयों के साथ हमें हमारी चीजों को share करना चाहिए ये good habit है Do your homework on time याने जो आपको homework दिया है वो आप कैसा करेगे Time मी करेंगे Time जाने के बाद नई वक्स से पहले ही आपको homework करना है Next क्या है Wash your hand before eating food खाना खाने के बाद अपने हाथ अच्छी तरह से दोना चाहिए Next क्या है Help your mother in her work याने अपने माता को अपने मम्मी को उनके काम में मदद करना चाहिए ये अच्छी बात है ये बुरी बात है अच्छी बात है ये सब भी आदते हमें अपनाना है जिससे की हमारा अविकास अच्छी तरह से हो सके Next क्या है Listen to your school carefully Listen your teacher carefully जब आपके teacher आपको पढ़ा रहे हैं तो आपको अच्छी तरह से carefully उसको सुनना है Next क्या है Eat vegetable and fruits याने फल और सबजियां हमें daily खाना साहिए जिससे की हमारी शारेरिक शमता अच्छी बन सके Do not make noise in the class Class में हमें क्या करना चाहिए अच्छी तरह से बैटना है आवाज बिलकुल करना नहीं है Get ready for school yourself School में जाते वक हम लोग देखते हैं कि खुद से तयार नहीं होते है मम्मी से पूछते है मेरे जूते की दर है मेरे सॉक्स की दर है मेरे बैक की दर है बैक भी मम्मी और अपने पापा को ही बरना पड़ता है तो इस तरह से ये गलत बात है अगर हमें अच्छी आदते आपना है तो आप खुद की खुद ही तयार होना है जब स्कूल को आप जाते हो तो आपकी खुद की बैक खुद ही बरना है Wait in queue for the turn जब आप लोग रास्ते पे चल रहे हो तो थोड़ा सा रुपकर ही चलना चाहिए queue बना के इस तरह से आप में रास्ता क्रॉस करना है ना कि गड़बड़ई में उसके आगे क्या है Throw waste in dustbin जो भी dust है, कच्रा है वो काँपर डालना है dustbin में डालना है play for play fair games याने हमें indoor games खेलना है तो ये है अपने good habits उसके बाद है bad habits देखो बच्चो good habits अच्छे है, bad habits bad habits क्या दिख रहे हैं याँखो touching touching live wires याने electronic कौन सी भी चीज़े होती है तो उन्हें हमें ऐसे जो open ऐसे जो wires होते हैं उन्हें हाथ नहीं लगाना है उसके बाद क्या है throwing banana skin on road याने बनाना खाकर केला खाकर उसका जो छिलका है इस तरह से रास्ते पर आप लोग फेकोगे तो क्या होगा देख रहा है आपको या औरत यहाँपर गिर गई है इसने बनाना खाकर केला खाकर उसका चिलका याँपर फेक दिया है तो यह bad thing है तो केला काँपर फेकना है केले का चिलका dustbin में फेकना है touching poisonous articles देखो इस तरह से अगर कोई poisonous चीज होती है तो उन्हें छोटे बच्चों ने आप पर हाथ नहीं लगाना है fighting with others यह गलत बात है ना यह अच्छा लगता है कैसे इस तरह से fighting करना तो किसी के साथ भी जगडा लड़ाई करना नहीं है next क्या दिख रहा है flying kite on rooftop आप लोग अगर पतंग इस तरह से यह देखो उतर तैसा यह चपर दिख रहा है यहाँ पर parapet wall नहीं है इस जगा पर इस तरह से अगर आप लोग पतंग उड़ाएगे तो यह सही बात है क्या नहीं यह गलत बात है तो इस तरह से आपको पतंग नहीं उड़ाना चाहिए यह bad habit है next क्या है harming animals and birds यहाँ पर देखो यह जो बच्चा है birds को मार रहा है और यह भी frog को मार रहा है तो इस तरह से किसी भी प्राणी या प्राणी को इस तरह से हमें दुख नहीं पहुँचाना चाहिए यहाँ पर क्या है smoking तो यह भी गलत बात है इस तरह से यह देखो यहाँ पर क्या दिख रहा है यह train जा रही है और यह रास्ता क्रॉस कर रहे है तो leaning out of running train तो इस तरह से हमें यह rail track क्रॉस नहीं करना चाहिए और क्या है reading books on road देखो यह बात सही है यह गलत यह बात गलत है तो इस तरह से हमें road पर books नहीं पढ़ना चाहिए hurting elderly people याने जो अपने से बड़े लोग है उन्हें हमें hurt नहीं करना है उन्हें दुख ही नहीं करना है crossing railway track railway track को इस तरह से cross नहीं करना है यहाँ पर क्या है jumping of running bus चलती उई bus में से उतरना गलत बात है playing on the road road पर इस तरह से खेलना गलत बात है throwing waste on road देखो यहाँ पर क्या किया है यह जो lady है यहाँ पर यह कच्रा फेक रही है यह सही बात है क्या कच्रा किस तरह से अपने dust bin में ही डालना चाहिए beating fingernails इस तरह से nails को चुबाना गंदी बात है इससे क्या होता है नाखुन में का जो गंदाय अपने पेट में चला जाता है और अपना पेट खराब हो जाता है इससे सेहत पर असर होता है इस तरह से nails नहीं चबाना है holding running truck देखो यहाँ पर क्या कर रहे है truck को पकड़ के यह बच्चा ऐसे cycle पर जा रहा है तो इस तरह से यह गलत बात है गलती से भी अगर उसका हाथ छुड़ गया तो यह truck के नीचे आ सकता है तो यह bad habits है तो मैंने बताए आपको good habits क्या है और bad habits क्या है इस तरह से अगर हम लोग अच्छे आदते आपनाएंगे तो हम लोग अच्छे इंसान बनेंगे हमारा विकास अच्छा होगा अगर हम लोग bad habits के साथ रहेगे तो हमारा विकास नहीं होगा तो इसी तरह से हम इस पार्ट में क्या पड़ेंगे जैसा पवदा मिट्टी, हवा, पानी, सुरप्रकाश आदी के सहयोग से विकसित होता है उसी तरह से मनुष्यव के विकास में भी सबी वर्गों का उतना ही महत्वपूर्ण योगदान होता है इसमें अपने मातापिता है, अपने गुरुजन है और हमें जो भी लोग अच्छे लगते हैं उनका हमें आच्रण, जो उनके अच्छे आदते हैं वो हमें अपनाना है इस पाठखा मुख्यभाव क्या है? इस कवीता के माध्यम से कवी ने मानो विकास की प्रक्रिया को समझाते हुए त्याग, मेहनत, लगन इस भावना की सीख हमें दी है हमें किस बात का त्याग करना है? अलस्य क्या त्याग करना है? और हमें मेहनत से रहे के, लगन से रहे के हमारा विकास करना है साराउश के आई इस पाठखा इस कवीता में बीज में सोया नन्ना पवदा, हवा, पानी और धूप को पाकर आलस्य त्याग कर बाहर आता है बाहर आकर पवदा विकसित होता है इसी तरह मनुष्य आलस्य को त्याग कर निष्टा और लगन से कार्य करे तो जीवन में सफल होता है यही समानता इस पार्ट से हमें सिखना है तो बच्चों टेस्ट बुक ओपन करो पेज नंबर 27 आपको यहाँ पर उंगली रखके मेरे पीछे पीछे इस पार्ट का पठन करना है पार्ट क्रमांक चार नन्ना पवदा इसके लेखके राज्यू कुरुष्ण सक्सेना इसके आगे एक बीज था गया बहुत ही गहराई में बोया उसी बीज के अंतर में था नन्ना पवदा सोया तो देखो बच्चों यहाँ पर क्या दिया है एक बीज था गया बहुत ही गहराई में बोया गहराई में याने बहुत ही ऐसा अंदर खोल ऐसा जो है वहाँ पर एक बीज था वो बहुत ही गहराई में बोया बोया याने लगाया हुआ था वहाँ पर उसी बीज के अंतर में था नन्ना, पौधा, सोया यहाँ पर देखो अंतर, अंतर का मीनिंग क्या है? बीतर, वो बीज के बीतर क्या था? एक नन्ना, पौधा, सोया हुआ है ऐसा कवी का कहिना है तो बच्चों बताओ, बीज कैसा होता है? बीच का बाहरी खोल कटोर होता है या नरम कैसा होता है कटोर होता है बराबर उसके आगे उस पौधे को मंदपवन ने आकर पास जगाया नन्नी नन्नी बूंदों ने फिर उस पर जल बरसाया उस पौधे को मंदपवन ने क्या किया है किसने उठाया है उस पौधे को जब वो पौधा वो उजबीच से बाहर आया तो उस पौदे को मंद याने धीमा हलका हलके सी हवा महाँ पर चल रही थी और जब वो बीज में से ये पौदा इस तरह से बाहर निकला तो इस हवा ने क्या किया उसे पास आ गया और उसको जगाया है नन्नी नन्नी बुंदों ने फिर उस पर जल बरसाया तो उसके बाद फिर उसके उपर पानी गिरा वो जो बुंद है वो बुंद गिरने के बाद इस तरह से ये पत्ते आपको दिख रहे है नन्नी नन्नी बुंदों ने फिर उस पर जल बरसाया तो बच्चो बीज बड़ा होने के लिए किस-किस बात की जरूरी होती है उसे पानी की जरूरत है, धूप की जरूरत है, हवा की जरूरत है और इससे ये इस तरह से खिल उटेगा इस तरह से ये बीच पर सप्रक्रिया हो गई है उसके आगे नेक्स क्या है सूरज बोला प्यारे पोधे निदरा दूर भगाओ अलसाई आखे खोलो, तुम उठकर बाहर आओ तो सूरज ने, यहाँ पर ये दिख रहा है ये सूरज क्या बोल रहा है प्यारे पोधे, क्या करो? निदरा दूर भगाओ याने निन से तूम जग जाओ निदरा याने निन, निदरा को तूम दूर भगाओ अलसाई आखे खोलो तुम उठकर बाहर आओ अलसाई याने क्या आलेस्य से भरी हुई जो तुमारी निद्रा है तो वो छोड़ दो तुम तुम आखे खोलो और बाहर आजाओ इस तरह से कभी यहां पर कहते हैं तो देखो बच्चो यह जो बीच बाहर आने के लिए इसे कौनसी बात की जरूरत है आलेस से छोड़ना है नीन को छोड़ना है और इस कठीन ऐसी जो इसकी परत है उपर के जो भागए वो खोल कर उसे बाहर आना है तो इससे यह क्या बनेगा पेड़ बनेगा उसी तरह से अगर छोटा बच्चा अपना आलेस से छोड़ता है नीन छोड़ता है और बराबर से स्कूल आता है अपने मम्मी पापा का कहानी मम्मी पापा जो कहते हैं उनका कहां वो मानता है तो इस तरह से वो पेड़ की तरह विशाल बन जाएगा और अच्छा इंसान बने इसके लिए सब में ज़रूरी क्या है आलस से उनको छोड़ना है नेक्स क्या है आख खोलकर नन्ने पोधे ने तबली अंगड़ाई एक अनोकी शक्ती सी उसके तन में आई जब सूरज ने बोला कि तुम आलस से छोड़ो बाहर आजाओ तो उस पोधे ने क्या किया जो उस बी आख खोली खोलकर नन्ने पोधे ने तबली अंगड़ाई याने उसने शरीर को ताना याने स्ट्रेच किया और वो बाहर आगया एक अनोकी एक अनोकी शक्ती सी उसके तन में आगई तन में याने उसके शरीर में कुछ ऐसी शक्ती आगई और वो उस बीच से बाहर निकल आ नींद छोड़ आलस्य त्याग कर पौदा बाहर आया बाहर का संसार बड़ा ही अद्बुत उसने पाया जब उसने नींद छोड़ी उसका त्याग किया आलस्य छोड़ा तो वह बाहर आ गया और बाहर का संसार कैसा था अद्बुत था ये अनोका ऐसा अद्बुत याने अनोक त्याग याने छोड़ना तो नीन का अलस त्याग कर वो पवदा बाहर आया और उसने देखा कि सौंसार बहुत ही अच्छा है अध्भूत है अनोखा है तो बच्चों हम लोगों ने आज ये नन्ना पवदा पाट का पठन किया आशा करती हूँ आपको ये पाट समझ में आया होगा तो इस तरह से जैसे कि पवदे का विकास होता है मनुष्य ने भी अपना आलस से छोड़ना है और अपना विकास करना है इस पाट से हमें ये सिख मिलती है धन्यवाद